दोस्तों नमस्कार, मैं B.R.Rathod आप सभी का स्वागत करता हूं आपकी अपनी YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे Vestige Prime concentrated minerals drop CMD के बारे में, अच्छा स्वास्थ्य मिनरल्स के साथ। दोस्तों ये वो प्रोडक्ट है जिसको मैं और मेरा परिवार 2011 से इस्तेमाल कर रहे हैं और इस प्रोडक्ट के अनगिनत हेल्थ बेनिफिट मैंने और मेरे परिवार ने भी लिए और साथ ही साथ ये प्रोडक्ट मैंने हज़ारों लोगों को दिया, हज़ारों भारतवासियों को दिया और उन सभी को भी अच्छे हेल्थ बेनिफिट मिले। दोस्तों ये प्रोडक्ट वेस्टीज में 9 मार्च 2023 को लॉन्च हो रहा है। कुछ ही दिन बचे हैं अभी इसको लॉन्च होने में। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इस प्रोडक्ट को ज़रूर से परचेस करें और इस्तेमाल भी करें और अपने मिलने वाले को ये प्रोडक्ट समझाए, बताए। दोस्तों इस प्रोडक्ट के बहुत सारे लाइव डेमोस्ट्रेशन हैं जो मैं टाइम टू टाइम इस चैनल पर अपलोड भी करता रहूँगा, जिसके माध्यम से आप ये इस प्रोडक्ट की डिटेल में और डिटेल में जानकारी लेते रहेंगे इसी YouTube चैनल पर। आइए समझते हैं मिनरल्स क्या है, सीएमडी क्या है और ये किस तरह से हमें हेल्थ बेनिफिट दे सकता है और सीएमडी क्यों मानव शरीर के लिए अनिवार्य है। दोस्तों एक स्वस्थ जीवन शैली के लिए आपको क्या चाहिए? Good diet, good exercise, active life, fresh air, fitness. क्या आपने कभी अपने शरीर में खनिज संतुलन के बारे में सोचा है? क्या आप जानते हैं? Do you know vitamin deficiency, nutrition fulfilment, hair skin nutrition, protein, solution for minerals deficiency. आप प्रत्येक बीमारी तथा प्रत्येक रोग, प्रत्येक व्याधि में खनिज की कमी पाते हैं। खनिज क्या है? खनिज पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से निर्मित पदार्थ है। हमें खनिजों की आवश्यकता क्यों है? Walking, talking, thinking, sleeping, for everything. जी हाँ, अगर आप अच्छे से वॉक करना चाहते हैं, अच्छे से बोलना, बात करना चाहते हैं, अच्छे से सोचना चाहते हैं, अच्छे से सोना चाहते हैं और भी बहुत कुछ, इन सभी के लिए मिनरल्स की ज़रूरत है। खनिज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या आप जानते हैं कि हमारे द्वारा खाए जाने वाले खाद्य पदार्थ में भी मिनरल्स होते हैं, जैसे केले में पोटेशियम, दूध में कैल्शियम, आम में मैंगनीज, पालक में आयरन, अंडे में जिंक और सिलेनियम। मजबूत हड्डियों और मांसपेशियों के निर्माण के लिए मानव शरीर को रोजाना अलग-अलग मात्रा में खनिजों की आवश्यकता होती है। क्या आपने कभी सोचा है कि आपका स्वच्छ और स्वस्थ दिखने वाला भोजन आपको विभिन्न प्रकार की बीमारियों की तरफ अग्रसर कर रहा है? और क्या आप ये भी जानते हैं कि जो खाना हम बाजार से खरीद कर लाते हैं उनमें सिर्फ 16 से 18 खनिज ही पाए जाते हैं, जबकि यह सब जानते हैं कि मनुष्य को स्वच्छ व स्वस्थ शरीर के लिए कम से कम 60 खनिजों की आवश्यकता होती है। दोस्तों, मानव शरीर में 60 टू 65% पानी होता है। जी हाँ, जैसे ब्रेन में 83%, किडनी 83%, लंग्स 85%, आईज में 95%, हार्ट 75% and muscles 75%। Mineral assist our body in maintaining a proper balance of water. जी हाँ, खनिज हमारे शरीर को उचित बनाए रखने में सहायता करते हैं। दोस्तों, मिनरल्स के दो सोर्स है, एक तो अर्थ यानी हमारी पृथ्वी और वाटर यानी कि पानी। दोस्तों, जब जीवन पृथ्वी पर शुरू हुआ तो मिट्टी खनिजों से भरपूर थी, लेकिन हजारों वर्षों की खेती, फसल, चराई के कारण ज़्यादातर खनिज खत्म हो गए और महासागरों में बह गए। इसलिए हमारे आहार में आवश्यक खनिजों की गंभीर कमी है। अतः यह समझा जा सकता है कि हमें खूब सारा भोजन खाने के बाद भी स्वास्थ्य के लिए जरूरी खनिज व ट्रेस तत्व नहीं प्राप्त हो पाते। दोस्तों, सेल्यूलर पोषण के लिए खनिज आवश्यक है। सेल्स मिलकर बनाते हैं टिश्यू और टिश्यू मिलकर बनते हैं ऑर्गन्स और ऑर्गन से सिस्टम यानी कि मानव शरीर। दोस्तों, खनिज सेल्स और टिश्यू की के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वे कोशिकाओं को अंदर और बाहर शरीर के तरल पदार्थ को नियंत्रित करते हैं। आपके द्वारा खाए गए भोजन को ऊर्जा में बदलना मिनरल्स का काम है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं सूरज की रोशनी में बैठने से हमें विटामिन डी टू मिलता है और विटामिन डी टू जब हमारी स्किन को टच करता है तो त्वचा जो है हमारी वो विटामिन डी टू को डी थ्री में कन्वर्ट करती है। कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे खनिज शरीर में विटामिन डी थ्री के अवशोषण को परिवहन में मदद करते हैं, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन का जो काम है वो मिनरल्स करते हैं। आप जो भी खाना खा रहे हो, जो पानी पी रहे हो, जो भी आपके शरीर में जा रहा है उसको ट्रांसपोर्टेशन करना यानी सही जगह पे पहुंचाने का काम खनिज करते हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आप जो खाना खाते हैं वो पोषक तत्वों के अभाव से ग्रस्त है और आपका स्वस्थ दिखने वाला भोजन ही आपको आधुनिक रोगों की ओर धकेल रहा है?
और क्या आप यह भी जानते हैं कि आज के बाजारों में जो खाद्य पदार्थ हम खरीदते हैं उसमें खनिज यानी कि मिनरल्स, प्रोटीन आदि जैसे आवश्यक पोषक तत्व बहुत कम मात्रा में होते हैं। और यह अच्छी तरह से ज्ञात है कि मानव शरीर को रोग मुक्त रहने के लिए प्रतिदिन अनेक पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि हम अपने सामान्य आहार से सभी पोषक तत्वों को पर्याप्त मात्रा में प्राप्त नहीं कर सकते, अतः हमें आहार पूरक सप्लीमेंट्स की सहायता लेनी चाहिए। दोस्तों, आइए जानते हैं खनिज की कमी के लक्षण, सिम्टम्स ऑफ मिनरल्स डेफिशिएंसी। सुन्न हो जाना, मांसपेशियों में तकलीफ होना, थकान लगना, लो इम्यूनिटी, बाल और नाखून में तकलीफ होना, ऐसी बहुत सारी तकलीफें हमें खनिज की कमी के कारण होती है। ये सिम्टम्स है मिनरल्स डेफिशिएंसी के। क्या आपके शरीर को पूरी मात्रा में खनिज पदार्थ मिल रहे हैं या नहीं? अगर नहीं तो आपको कुछ लक्षण देखने को मिल रहे होंगे। आइए जानते हैं क्या वह लक्षण जो मिनरल्स की कमी की वजह से देखने को मिल सकते हैं। हमारे शरीर को सही प्रकार काम करने के लिए कई तरह के विटामिन्स और खनिज पदार्थों की आवश्यकता होती है। ऐसे में जब शरीर में विटामिन और खनिज पदार्थों की कमी होने लगती है तो उसका असर हमारे रोजाना के कामकाज पर पड़ता है और शरीर पर इसके लक्षण दिखाई देते हैं। आपको बता दें, हमें iron, potassium, zinc, manganese, calcium आदि की आवश्यकता होती है। इन्हीं की कमी का असर शरीर पर कई तरह से दिखाई देने लगता है। आइए समझते हैं आखिर क्या है खनिज पदार्थों के लक्षण। कैल्शियम हमारी हड्डियों और हमारे दांतों की मजबूती और इनके विकास के लिए जरूरी होता है। इसके जरिए ही आपके हार्मोन, रक्तवाहिकाओं और नसों को प्रबंधित किया जाता है। ऐसे में जब शरीर में कैल्शियम की कमी होने लगती है तो इसका असर कई तरह से देखने को मिलता है, जैसे ऐंठन, मांसपेशियों में कमजोरी, जोड़ों में दर्द आदि। वहीं अगर इन लक्षणों को नज़रअंदाज किया जाए और बिना उपचार के छोड़ दिया जाए तो यह ऑस्टियोपीनिया नामक स्थिति को पैदा कर सकता है, जो बेहद खतरनाक होती है। शरीर में झनझनाहट और सुन्न होना भी शरीर में खनिज पदार्थ की कमी को दर्शाता है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के मुताबिक शरीर में झनझनाहट की समस्या मैग्नीशियम की कमी की वजह से हो सकती है। इसके अलावा उंगलियों में सुन्नपन, झनझनाहट की समस्या की वजह कैल्शियम की कमी के कारण भी होती है।
आपको बता दें कि आयरन की कमी की वजह से रेड ब्लड सेल्स का निर्माण कम हो जाता है, जिससे फेफड़े और मस्तिष्क तक ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुंच पाता। साथ ही आयरन के जरिए शरीर में माइग्लोबिन नाम का प्रोटीन बनता है, जो मांसपेशियों तक ऑक्सीजन पहुंचाता है। इस लिहाज से कहा जा सकता है कि आयरन की कमी की वजह से शरीर के टिश्यू मांसपेशियों तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचता और शरीर में ऊर्जा की कमी पैदा हो जाती है। शरीर में किसी भी तरह के खनिज पदार्थों की कमी होने पर आपको थकान, कमजोरी और आलस आने लगता है। ऐसा आमतौर पर आयरन की कमी और मैग्नीशियम की कमी की वजह से होता है। इन दोनों ही खनिज पदार्थों की कमी के चलते थकान रहने लगती है और आपको अपने रोजाना के काम करने में दिक्कत आ सकती है। खासतौर से आयरन की कमी शरीर पर कई तरह के प्रभाव डालती है। मैग्नीशियम, आयरन और कैल्शियम हमारे शरीर में कई प्रक्रियाओं के लिए जिम्मेदार होते हैं। ऐसे में इनकी कमी का असर हमारी हार्ट बीट पर भी पड़ने लगता है। जब शरीर में आयरन की कमी होती है तो इससे हीमोग्लोबिन कम बनता है, जिसकी वजह से हृदय को शरीर के अंगों तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए अतिरिक्त ब्लड पंप करना पड़ता है। इससे दिल की धड़कन अनियमित हो सकती है। इसके अलावा मैग्नीशियम की कमी की वजह से हृदय की धड़कन अधिक या कम हो सकती है। हमारे शरीर को मिनरल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसकी कमी की वजह से स्थिति कई बार बहुत खतरनाक भी हो जाती है और आप कई बीमारियों की चपेट में आ सकते हैं, जैसे पोटेशियम की कमी से पेट में ब्लॉटिंग और दर्द रहता है। वहीं जिंक की कमी के कारण उल्टी होना और भूख कम होने लगती है। इसके अलावा अन्य खनिज पदार्थों की कमी का असर रोग प्रतिरोधक क्षमता पर भी पड़ता है, जिसके कारण आप कई संक्रामक रोगों की चपेट में भी आने लगते हैं। हमारे शरीर में मिनरल्स की कमी हो जाए तो हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां आ सकती है, हम बीमार हो सकते हैं। दोस्तों, तो हो जाइए तैयार। वेस्टी हम सब के लिए लेकर आया है क्रांतिकारी health supplement Vestige Prime concentrated minerals drop CMD, विज्ञान और प्रकृति का खूबसूरत मेल। Vestige Prime CMD एक जैविक, विश्वसनीय, पूर्णतः प्राकृतिक निम्न सोडियम के साथ ग्रेट सॉल्ट लेक के स्रोत से बना हुआ संपूर्ण रूप से जटिल खनिजों का स्रोत, जिसे बड़े ही प्रेम व देखभाल के साथ हार्डले एंडरसन परिवार द्वारा बनाया जाता है। Vestige Prime CMD सबसे उत्कृष्ट निम्न सोडियम से बना एमआरआई का संपूर्ण प्राकृतिक खनिज सांद्र स्रोत है। सीएमडी एक अत्यंत सांद्र खनिज व ट्रेस खनिज उत्पाद है, जो कि समुद्री जल से 50 गुना ज़्यादा सांद्र है।
सीएमडी में मौजूद खनिज जैविक रूप से उपस्थित सभी प्रकारों से आयनिक होते हैं। सीएमडी प्रकृति एवं विज्ञान के सहयोग से बना एक खनिज आपूरक है, जो कि अधिक ऊर्जा व बेहतर स्वास्थ्य के लिए गुणकारी है। सीएमडी हमारे भोजन से गायब हो चुके जरूरी खनिज एवं ट्रेस तत्वों की कमी को प्राकृतिक रूप से पूरा करता है। सीएमडी एक अत्यधिक सांद्रित खनिज और ट्रेस खनिज उत्पाद है। समुद्र के पानी से लगभग 50 गुना अधिक सांद्रित है। सीएमडी में मौजूद खनिज व ट्रेस तत्व आयनिक रूप में होते हैं, जिसकी वजह से यह आसानी से शरीर के इस्तेमाल के लिए उपलब्ध होता है। दोस्तों, आइए जानते हैं सीएमडी कहाँ से आता है। सीएमडी को यूटाह की ग्रेट सॉल्ट लेक के जल से बनाया जाता है, जिसे प्राचीन काल की बॉनविले के रूप में जाना जा सकता है, जो कि दक्षिण यूटाह के व आइडाहो व नेवाडा के कुछ क्षेत्रों में हिमयुग तेईस हजार व बारह हजार वर्ष पूर्व में फैली थी। इस उत्पाद को पूर्णतः पारंपरिक सूर्य शोषण पद्धति से बनाया जाता है, सोलर ऑपरेशन से बनाया जाता है, जिसमें कोई कृत्रिम पदार्थ या प्रक्रिया शामिल नहीं होती। बाहर की कोई भी चीज इसके अंदर शामिल नहीं की जाती। Vestige Prime CMD दो वर्ष की वाष्पीकरण प्रक्रिया से गुजरने के बाद ही खनिज उद्योग में सर्वोत्तम गुणवत्ता प्राप्त करता है। Vestige Prime CMD बड़े ही ध्यान से एक पारंपरिक, प्राकृतिक और सौर केंद्रित प्रक्रियाओं से तैयार किया गया है। इसमें किसी कृत्रिम सामग्री या प्रक्रियाओं का प्रयोग नहीं किया जाता है और केवल एंडरसन परिवार द्वारा नियंत्रित सुविधाओं का उपयोग ही किया जाता है। भारत में 10 लाख से अधिक लोग पहले ही एमआरआई का आयनिक उत्पाद एमआरआई सीएमडी खरीदकर अच्छे स्वास्थ्य की ओर कदम बढ़ा चुके हैं। वह बेहतरीन स्वास्थ्य लाभ पा चुके हैं। आमतौर पर ग्रेट साल्ट लेक के 100 गैलन में से एक गैलन प्रीमियम क्वालिटी वाला सीएमडी तैयार किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, सीएमडी को तैयार करने में दो साल का समय लगता है। 100 गैलन ग्रेट सॉल्ट लेक के पानी में से एक गैलन मिनरल्स तैयार किया जाता है। ये पूरी प्रोसेस सिर्फ सोलर ऑपरेशन से होता है, यानी कि सीएमडी 100% नेचुरल है। Vestige Prime CMD यूनिक क्यों है? क्योंकि ग्रेट सॉल्ट लेक से निर्मित होकर सीएमडी भारत के अंदर सिर्फ और सिर्फ वेस्टिज के पास उपलब्ध है। Vestige Prime CMD को सभी सर्टिफिकेट से नवाजा गया है। AVA American Vegetarian Association gluten free certificate, हलाल सर्टिफाइड है, कोशर सर्टिफाइड है, ग्रास अप्रूव्ड है, एनएसएफ अप्रूव्ड है। ये सभी कारण हैं कि Vestige Prime CMD यूनिक है। दोस्तों, सीएमडी काम कैसे करता है?
बीमारी की शुरुआत होती है या तो किसी बैक्टीरिया, वायरस या विषैले पदार्थ की प्रतिक्रिया से अथवा किसी विशिष्ट पोषक तत्व की कमी के कारण, जैसे विटामिन या खनिज अथवा बाहरी पदार्थों के जैसे अल्कोहल या शर्करा जैसे तत्वों के कारण। शरीर पर पड़ने वाले तनाव, अस्वस्थ भोजन, खराब आदतें, खराब वातावरण की वजह से शरीर पर पड़ने वाले तनाव के कारण शरीर को डिटॉक्सिफिकेशन की आवश्यकता पड़ती है। सीएमडी में यूरिक एसिड, एक्टिव एसिड, अधिक कोलेस्ट्रॉल, वसा का जमाव, भरत ऊतक व शरीर में मौजूद रासायनिक विषैले तत्वों को बाहर निकालने की क्षमता करता है। विषैले तत्व शरीर के उपापचन के हिसाब से मूत्र व विष्ठा विसर्जन तथा अन्य सत्व सर्जन के रास्ते से बाहर निकलते हैं। शरीर की विभिन्न रासायनिक प्रक्रियाओं से खनिज अत्यंत महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं। पोटेशियम की कमी से पेशियों का पक्षाघात व रोग प्रतिरोधक क्षमता में भारी कमी हो जाती है। कैल्शियम की कमी के कारण ऑस्टियोपोरोसिस व कमजोर दांत की समस्या आती है। लोह तत्व की कमी के कारण घेघा व रक्ताल्पता का रोग होता है। मैग्नीशियम किडनी का सुरक्षा कवच होता है, वह हृदय के लिए भी उतना ही जरूरी होता है। खनिज की कमी के कारण विविध रोग होने की आशंका होती है। सीएमडी आपको इन आवश्यक खनिजों की संतुलित मात्रा प्रदान करता है, जिससे शरीर संतुलित प्रकार से कार्य कर सके। जहां तक विटामिन का प्रश्न है, वे खनिजों के बिना आपके लिए कुछ नहीं कर सकते। विटामिन खनिजों की मदद के बिना काम नहीं कर सकते और शरीर कुछ विटामिन अपने आप बना सकता है, लेकिन एक भी खनिज नहीं बना सकता। दोस्तों, Vestige prime CMD cellular पोषण में मदद करता है। दोस्तों, यहाँ दो इमेज दिखाई गई है। पहली इमेज है सीएमडी लेने से पहले और सेकंड इमेज है सीएमडी लेने के एक घंटे बाद। ये एनालिसिस है हमारे लाइव रक्त कोशिकाओं के, किस तरह से आप सीएमडी लेने के बाद आपके बॉडी के सेल्स एक्टिव हो जाते हैं। हड्डियों, मांसपेशियों, हृदय और मस्तिष्क के कार्य में सुधार के लिए प्राकृतिक खनिज यानी Vestige prime concentrated mineral drop CMD। दोस्तों, आइए जानते हैं Vestige Prime CMD कैसे लेना चाहिए। प्रतिदिन हर रोज 20 से 40 बूंदे पानी में मिलाकर लेना है। कांच के ग्लास में पानी लीजिए, उस, उसमें कुछ बूंदे मिलाइए और पी लीजिए। शुरुआत में अगर आप आज पहली बार वेस्टीज सीएमडी ले रहे हैं तो आपको 5 से 10 बूंदे पहले दिन लेनी है। दो दिन के बाद आप दो बूंदे और बढ़ाइए, ऐसे ऐसे करके 20 से 40 बूंद आप रोजाना ले सकते हो अच्छी हेल्थ के लिए। और एक स्प्रे की बोतल लीजिए, स्प्रे की बोतल में 50 एम एल पानी और 40 बूंद सीएमडी मिलाकर आप स्प्रे तैयार कर लीजिए। इस स्प्रे को चेहरे और त्वचा पर उपयोग करें।
बाहरी उपयोग, स्किन के ऊपर उपयोग के लिए आप इस स्प्रे का इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में तीन से पाँच बार आप स्प्रे कीजिए। भोजन बनाने में भी सीएमडी का उपयोग किया जा सकता है। खास ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो व्यक्ति किसी भी समस्या के लिए दवाइयाँ लेते हैं वे व्यक्ति सीएमडी लेते समय अपनी दवाइयाँ ना रोके। सीएमडी औषधि नहीं है और ना ही औषधि उपयोग के लिए है। दोस्तों, वेस्टीज के साथ जुड़िए वह सभी को स्वस्थ बनाइए। दोस्तों, इसी तरह के वीडियो और टेस्टिमोनियल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much everyone, wish you wealth.